Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज की रेसिपी है खस्ता कचौरी। अगर आप इसको एक बार बनाएंगे तो एक हफ्ते तक आप इसको आराम से खा सकते हैं। और देखिए ये बहुत फूली फूली भी बनी हुई है और इसका स्वाद तो आप जानते हैं कितना ज़्यादा बेहतरीन होता है। तो चलिए फिर रेसिपी को शुरू करते हैं और video पसंद आए तो चैनल को subscribe करना ना भूलें। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने दो कप के करीब मैदा लिया है और यहाँ पर मैदा के लिए आधी से एक चम्मच के करीब मैंने अजवाइन लिया है। इसको इस तरीके से क्रश करके डाल देंगे क्योंकि जब भी कोई भी डीप फ्राइड चीज़ें होती हैं, पूड़ी होती है, तो अगर आप अजवाइन डालते हैं तो ये हाजमे के लिए भी बहुत अच्छी होती है। साथ ही एक चौथाई चम्मच मैंने नमक ऐड किया है। इनको बढ़िया तरीके से मिला लेंगे। अब दो कप मैदा के लिए मैंने यहाँ पर एक चौथाई कप के करीब घी लिया है। आप तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, तो तेल या घी आप दोनों में से कोई भी ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर घी का इस्तेमाल किया है, तो यहाँ पर मैं मिला दूँगी। तो अगर रेशियो मोयन का सही रहता है तो जो कचौड़ियाँ हैं बहुत फूली फूली बनती हैं, बहुत सॉफ्ट बनती हैं और खाने में बहुत मज़ा आता है। तो यहाँ पर दो कप मैदा के लिए मैंने एक चौथाई कप के करीब घी इस्तेमाल किया। अब इसको बढ़िया तरीके से मिला लेंगे और लड्डू बना के देख लेंगे। अगर इसका लड्डू बढ़िया तरीके से ऐसे बन रहा है और जल्दी से टूट भी रहा है तो इसका मतलब जो हमारा मोयन है एकदम परफेक्ट है। और ये देखिए ये बढ़िया से बन भी रहा है और टूट भी रहा है। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो पानी आप बहुत संभल के ऐड कीजिए क्योंकि जो हमारा डो है वो हमें बहुत सॉफ्ट चाहिए है, मतलब कि जो हम रोटियां बनाते हैं ना उससे भी थोड़ा सा सॉफ्ट चाहिए है। तो पानी आप धीरे धीरे करके डालें, एक साथ पानी ना डालें और इस तरीके से बढ़िया तरीके से उसको सॉफ्ट डो प्रिपेयर कर लें। ये देखिए अगर आप एक साथ पानी डाल देंगे तो जो आटा है वो बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा और इसको बहुत ज़्यादा मसलने की ज़रूरत नहीं है। बस जब इस तरीके से मर जाए तो इसको पटक पटक के थोड़ा सा आप और सेट कर लीजिए, जिससे जो कचौड़ियाँ होंगी ना वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगी। तो ये हलवाई की ट्रिक है। तो बस ये इस तरीके से आप इसको सॉफ्ट कर लीजिए और इसको ढककर पंद्रह से बीस मिनट के लिए हम रख देंगे और हम तब तक अपना बैटर तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कप के करीब मूंग दाल ले ली है। अगर आप दो से तीन लोगों के लिए बना रहे हैं तो आधी कटोरी के लगभग मूंग दाल सफिशिएंट है। तो मैंने इसको दो घंटे के लिए भिगोने के लिए रख दिया था। इसका पूरा पानी निकाल लें और अब हम इसको एक ग्राइंडर जार में दरदरा पीस लेंगे और इसमें पानी बिल्कुल भी ना ऐड करें, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा गीली हो जाएगी। तो यहाँ दाल थोड़ी ज़्यादा है तो मैं इसको हाफ हाफ पोर्शन में डिवाइड करके इसको दरदरा पीस लूँगी। अगर आप महीन पीसेंगे तो जो बैटर है वो बहुत अच्छा नहीं बनेगा, तो इसलिए याद रहे अगर हो सके तो आप इसको दरदरा ही पीसें, जिससे जो मूंग की दाल के दाने हैं थोड़े से दिखाई दें। और ये देखिए मैंने यहाँ पर दाल को पीस लिया है और इस तरीके से दाल को आप तैयार कर दें और साइड में रख लें।
अब एक कढ़ाई में हम चार छोटे चम्मच के करीब घी लेंगे। आप चाहें तो तेल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो गैस का फ्लेम मैंने अभी लो ही रखा है। और यहाँ पर बढ़िया से टेस्ट के लिए एक कप, एक चम्मच मतलब आधी छोटी चम्मच भी ऐड कर सकते हैं। कुकिंग ऑयल मतलब कोई भी आप रिफाइंड ऑयल डाल सकते हैं। तो मैंने घी के साथ में आधा छोटा चम्मच रिफाइंड ऑयल डाला है। और इन दोनों के गर्म होते से ही आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर। और यहाँ पर मैंने थोड़े से खड़े मसाले लिए हैं, मतलब कि एक चम्मच आपका सौंफ और थोड़ी सी काली मिर्च चार से पाँच, उसको बढ़िया तरीके से कूट लीजिए और उसको एक से डेढ़ चम्मच के करीब आप ऐड कर सकते हैं, बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। आधा छोटा चम्मच हींग, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक से डेढ़ चम्मच के करीब आप धनिया पाउडर यहाँ पर मैं डालूँगी। जो खड़े मसाले का टेस्ट है वो बहुत अच्छा आता है, इन सबको मिला लेंगे। अब यहाँ पर मैंने दो छोटे चम्मच के करीब बेसन ऐड किया है। बेसन इसमें बहुत ही बढ़िया स्वाद देता है। तो इसको ऐड करने के बाद में हम दो एक मिनट के लिए भून लेंगे, इसको मिला लेंगे। और जो बेसन है हमको तीन से चार मिनट के लिए भूनना है, जब तक कि इसका कच्चापन ना निकल जाए, इसमें बढ़िया से खुशबू ना आ जाए। और इसको लो फ्लेम पर ही पकाना है, वरना जो बेसन है वो बहुत जल्दी जलने लगता है। तो आप लो फ्लेम पर इसको तीन से चार मिनट के लिए पका सकते हैं। और उससे पहले मैंने यहाँ पर क्रश किया हुआ अदरक और थोड़ी सी हरी मिर्च डाल दिया है। आप इन सबको बढ़िया से तीन से चार मिनट के लिए लो फ्लेम पर पका लेंगे। ये देखिए बेसन भी हमारा बढ़िया से पक गया है, खुशबू भी अच्छी आ रही है। अब हम अपना बैटर ऐड कर देंगे इसमें, जो मूंग दाल का है। ऐड करने के बाद में हम इसमें सारे मसाले जो हैं बचे हुए वो ऐड कर लेंगे। यहाँ पर मैंने आधा छोटा चम्मच गरम मसाला, आधा छोटे से भी कम आ, लाल मिर्च पाउडर डाला है। अगर आप तीखा ज़्यादा खाते हैं तो आप अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं। कसूरी मेथी मैंने यहाँ पर क्रश करके डाली है और जो डंडियाँ हैं उसको अलग कर लिया है। ये देखिए क्रश करके बढ़िया से डाल दिया है इसको। अब नमक स्वाद अनुसार या फिर आधा छोटा चम्मच। और यहाँ पर मैंने एक चौथाई से भी कम बेकिंग सोडा इस्तेमाल किया है। जी हाँ, ये सबसे इम्पोर्टेंट ट्रिक है। हलवाई जब इस तरीके का बैटर बनाते हैं तो वो आधा से भी बिल्कुल थोड़ा बेकिंग पाउडर ज़रूर ऐड करते हैं, बेकिंग सोडा। तो आप इसको ज़रूर ऐड कीजिए, इससे बैटर बहुत बढ़िया बनेगा, कुरकुरा भी बनेगा और स्वाद में भी बहुत अच्छा आएगा। तो अब आप इसका मॉइस्चर निकलने तक हम इसको पका लेंगे और इस गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे। और ये देखिए इस कंसिस्टेंसी में आने तक हम मूंग की दाल को पका लेंगे, जिससे ये थोड़ी सी ड्राई हो जाए, इसका मॉइस्चर निकल जाए और इस फॉर्म में दाल तैयार हो जाए। बहुत ज़्यादा नहीं सुखाना है, थोड़ा सा नरम भी रख सकते हैं। और यहाँ पर हमारा जो आटा है वो भी तैयार हो चुका है। इसको एक बार हम अच्छी तरीके से मसल लेंगे और इसकी छोटी-छोटी लोइयाँ काट लेंगे। जितनी साइज़ की आपको कचौड़ी चाहिए आप उस हिसाब से लोइयों को तैयार कर सकते हैं। अगर हो सके तो छोटी-छोटी लोइयाँ ही काटें, नींबू जितना नींबू होता है ना बस उतनी ही लोई आप पेड़ा बना सकते हैं।
और यहाँ पर मैंने इस तरीके से बढ़िया से फिलिंग करके इसको साइड में रख दिया है। तो आप क्या कीजिए कि पहले थोड़ी-थोड़ी लोई लेके उस पर बैटर भर के इसको साइड में रखते जाइए इस तरीके से पेड़े बना के। और आपको जो कचौड़ी है जब बनाएंगे तो ऊपर से आप इसको लोई को पतला रखिए और बीच में थोड़ा सा मोटा रखिए, फिर आप बैटर को भरिए, उससे जो कचौड़ियाँ हैं वो बिल्कुल फटेंगी नहीं। तो इस तरीके से मैंने पेड़े बना कर रख लिए हैं। और अगर आप चाहें तो इसको हथेली से भी प्रेस कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर थोड़ा बेलन से प्रेस किया है, जिससे जो मसाला है वो चारों तरफ बढ़िया से फैल जाएगा और जब हम कचौड़ियाँ खाएंगे तो मसाला जो चारों तरफ बढ़िया से स्वाद देगा। तो अगर आप हथेली से प्रेस करना चाहते हैं तो दोनों ऑप्शन आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पर बेलन अगर आप चला रहे हैं तो बीच में बेलन ना लगाएं, किनारे किनारे से बिल्कुल हल्के हाथों से आप इस कचौड़ी को बेलिए, नहीं तो जो बैटर है वो बाहर निकलने लग जाएगा, कचौड़ी फटने लगेगी। तो इस तरीके से चार से पाँच कचौड़ियाँ मैंने तैयार कर ली है। यहाँ पर मैंने तेल तैयार कर लिया था, गर्म होने के लिए रख दिया था। और तेल को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं रखना है इसमें। जब हम कचौड़ियों को तलते हैं तो उसके लिए बिल्कुल मीडियम से भी कम तेल गर्म होना चाहिए। गैस का फ्लेम आप लो रखें और लो फ्लेम पर ही आप कचौड़ियों को धीरे-धीरे पकने दें। और ये देखिए अपने आप से फूल के ऊपर आएगी ये, तो आप इसको इस तरीके से पलट दीजिए। और अगर आपको लगता है कि तेल बहुत ज़्यादा गर्म हो गया है तो गैस का फ्लेम ऑफ कर सकते हैं। जब तेल नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाए तो आप फिर से कचौड़ियों को डालिए और उनको धीरे-धीरे पकने दीजिए, क्योंकि कचौड़ियों को पकने में 10 से 15 मिनट आराम से लग जाता है। और ये देखिए हमारी करारी करारी खस्ता कचौड़ी तैयार हो गई है, फूली फूली सी। और यहाँ पर आलू टमाटर की सब्ज़ी भी तैयार है हमारी। इस आलू टमाटर की सब्ज़ी जो है वो उसकी रेसिपी मैं आप लोगों के साथ में ज़रूर शेयर करूँगी, बहुत बढ़िया है, आप ज़रूर देखिएगा। और यहाँ पर हमारी आलू की सब्ज़ी और कचौड़ी तैयार है, आप भी इंजॉय कीजिए। video पसंद आया हो तो चैनल को subscribe करना ना भूलें और video को भी ज़रूर लाइक करें। और बस कचौड़ियों का आनंद लें अपने परिवार के साथ में। Thank you so much.